Hello guys, this is Md3lias and I am here with a brand new video. इस वीडियो में आपसे बात करूंगा Google Chrome जो कि प्रॉमिस करता है जब आप Google Chrome में incognito mode में ब्राउज़ करेंगे तो कुछ भी डाटा कलेक्ट नहीं करेंगे Google. तो एक केस फाइल हुआ है California में Google के खिलाफ और एलिगेशन ये है Google incognito mode में भी यूज़र डाटा कलेक्शन कर रहा है और ये जो डाटा कलेक्शन हो रहा है इसके साथ में Google और भी डाटा कलेक्शन कर रहा है दो प्लग इन्स के साथ जो कि वेबसाइट में होता है। एक है Google Analytics, Google Ad Manager. ये जो आपका डाटा कलेक्शन हो रहा है इसमें आपका ब्राउज़र हिस्ट्री, कुकीज़ और शॉपिंग हिस्ट्री, आपका हॉबी, डेली डाइट, ये सब एक एक करके वो लोग कलेक्ट कर रहा है। और कुछ दिन पहले ये भी खबर आया था कि Xiaomi भी अपने फ़ोन के जो यूज़र्स है उनसे भी डाटा कलेक्ट कर रहा है और अब Google पे ये आरोप आया। और आप देख सकते हैं ये जो डाटा कलेक्शन का ये जो डाटा कलेक्शन था वो प्राइवेसी लॉ के खिलाफ था, वायोलेशन था प्राइवेसी लॉ का। तो इसीलिए जो केस फाइल किया, जिसने भी केस फाइल किया उसने ये डिमांड की कि हर वो यूज़र्स को five thousand dollar damage compensation देगा Google. और अगर Google ऐसा करता है तो Google को टोटल स्पेंड करना पड़ेगा फाइव बिलियन डॉलर। और ये पहली बार नहीं कि Google के खिलाफ ऐसे कुछ आरोप लगा है, तो इससे पहले भी Google सर्च इंजन में पर्सनलाइज्ड search results देता था। मतलब Google आपको जो दिखाना चाहता था तो आप वही देख सकते थे, इसके अलावा आप कुछ और नहीं देख सकते थे। आप क्या देखेंगे ये Google ठीक करता था, मतलब सर्च रिजल्ट के साथ Google हेराफेरी करता था। तो अब तो Google ये ट्रस्टेड नहीं रहा है उतना कि Google के ऊपर आप भरोसा कर सकते हैं अपनी अपनी प्राइवेसी के लिए। तो अगर आप ढूंढ रहे हैं एक ब्राउज़र जो डाटा कलेक्शन नहीं करता है तो मैं बोलूँगा फायरफॉक्स। अगर आप चाहते हैं Google Chrome के बेस्ड कोई ब्राउज़र तो इसके भी आंसर्स है ब्रोमाइट। तो ये है ब्रोमाइट, आप देख सकते हैं ये Google Chrome के ऊपर बेस्ड है और ये डी Google ब्राउज़र है। तो इसमें आपको साइन इन करने का ऑप्शन नहीं मिलेंगे और सेटिंग्स में जाएंगे तो आपको बहुत सारा सर्च इंजन का लिस्ट मिलेंगे जिसमें से क्वांट और DuckDuckGo privacy respected search engine है। और साथ में आपको इधर एड ब्लॉकर सेटिंग्स भी मिलेंगे जिससे आप देख सकते हैं और ये बहुत ही अच्छा है। और ये you block origin का फिल्टर यूज़ करता है एडवर्टाइजमेंट को ब्लॉक करने के लिए। और ये प्राइवेसी सेक्शंस में आपको मिलेंगे प्रॉक्सी कॉन्फ़िगरेशन, इसमें आपको प्रॉक्सी ऐड कर सकते हैं। तो इसके लिए कैपिटल में प्रॉक्सी टाइप कीजिए, स्पेस दीजिए, फिर आईपी, उसके बाद पोर्ट। अगर आप बैकग्राउंड में और बोर्ड को रन करते हैं और जो प्रॉक्सी का जो फील्ड है उसमें ये ये वाला प्रॉक्सी देते हैं तो आप इस ब्राउजर के थ्रू टॉर को एक्सेस कर सकते हैं। तो अगर आप चाहते हैं प्रॉक्सी को डिस्कनेक्ट करना तो नॉन पे क्लिक करके अप्लाई कीजिए और आपको सिक्योर डीएनएस मिलता है। अगर आपके फ़ोन में सपोर्ट करता है तो यूज़ कीजिए। कई बार क्या होता है क्रैश हो जाता है। और इसमें आपको मिलेंगे open link in incognito tab always, मतलब जब भी आप ब्राउजर को ओपन करेंगे तो बाय डिफॉल्ट ये incognito टैब में आपका ब्राउजर को ओपन करेंगे। तो जब भी आप इस ब्राउज़र को ओपन करेंगे तो आपका browser incognito mode incognito mode में ओपन होगा और इसमें आपको मिल, मिलता है अलाउ कस्टम टैब इंटेंट्स। तो बेसिकली क्या होता है, जब भी आप किसी लिंक को क्लिक करते हैं और ब्राउज़र को सिलेक्ट करते हैं तो वो लिंक ब्राउज़र में ओपन होता है। ठीक है, ऐसा जब आप इस सेटिंग्स को ऑन करेंगे और लिंक को ओपन करने की कोशिश करेंगे तो कुछ ऐसा खुलेगा। इसमें आपको फीचर्स मिलता है, बुक मार्क्स जो ऐड किया है उसको एक्सपोर्ट करना और इम्पोर्ट करना भी। ये एक्सपोर्ट फाइल आपको डाउनलोड फोल्डर्स में मिलेंगे और अगर इसे आप इंपोर्ट करना चाहते हैं तो इंपोर्ट पे क्लिक कीजिए और डाउनलोड फोल्डर को सिलेक्ट कीजिए। आपको दिख रहा होगा bookmarks dot H T M L, इसे ओपन कीजिए, ये इंपोर्ट हो जाएगा। ये बहुत अच्छे एप्लीकेशन है और इसका जो डाउनलोड लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में होगा, आप डाउनलोड कर सकते हैं इस वेबसाइट में।